हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, अगर GSTR3B और GSTR 1 में आपसे गलतियाँ हो जाती हैं तो आपके पास कौन से ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं उन्हें ठीक करने के, ये हम जानेंगे आज की वीडियो में। इसके लिए हम डिपार्टमेंट का सर्कुलर आया था, सर्कुलर नंबर 26 बाई 2017 जो 29 दिसंबर 2017 को आया था, उसका रेफरेंस लेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को याद दिला दूं, अगर आपने फाइनेंशियल ईयर 18-19 की इनकम टैक्स रिटर्न मिस कर दी है तो आपके पास है एक आखिरी मौका अपनी belated and revised return file करने का। आपसे कुछ गलतियां हो गई हैं तो आप रिवाइज्ड रिटर्न भी फाइल कर सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 18-19 की। 30 जून 2020 है इसकी लास्ट डेट, तो भूलना नहीं है। अगर आपने मिस कर दी है या आपके किसी नॉन पर्सन ने मिस कर दी है तो उस तक ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर दीजिएगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो दोस्तों, सर्कुलर को थोड़ी सी इजी लैंग्वेज में हम समझने की कोशिश करेंगे। सर्कुलर नंबर 26 बाई 26 बाई 2017 जो कि आया था इस चीज़ की क्लैरिटी के लिए कि अगर आपसे GSTR 3B या GSTR 1 में जो है मिस्टेक्स हो जाती हैं तो आपके पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। पहले हम जानेंगे under reporting of tax liability. मान लीजिए कि आप अपनी कोई सेल दिखाना भूल गए हैं। बहुत सारे आमतौर पर ये हो जाता है कि हम अपनी सेल दिखाना भूल जाते हैं, तो ऐसे केस में हमारे पास क्या ऑप्शन रहता है? तो उन्होंने कहा है लाइबिलिटी में be added in the return of subsequent month. तो आप अपनी आगे आने वाली महीनों में वो सेल को दिखा दीजिए आफ्टर पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट। उस सेल पर जो भी टैक्स पेबल होगा वो आपको विद इंटरेस्ट जो है पे करना होगा। तो आने वाले मंथ्स में आप उसको दिखा सकते हैं। किस हेडिंग के अंदर आपको वो दिखाना है? GSTR 3B के अंदर पॉइंट नंबर 3.1 जो कि हेडिंग है outward supply and inward supply on reverse charge basis, वहाँ पे आपको अपनी सेल्स दिखानी होती है। तो आप सब्सिक्वेंट मंथ्स में उस सेल को दिखा सकते हैं और जो उसकी पेमेंट है टैक्स की उसको विद इंटरेस्ट पे कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट इन्होंने कहा है, ये तो बात हुई थ्री बी की। GSTR 1 में आपको कहाँ पे दिखानी है? तो GSTR 1 में भी जो आपकी आने वाले नेक्स्ट मंथ की GSTR 1 है उसमें दिखा दीजिए, या फिर नेक्स्ट क्वार्टर की GSTR 1 है उसमें दिखा दीजिए। तो इस तरीके से आप GSTR 3B and GSTR 1 में उस सेल को दिखा पाएंगे। अब सेकेंड हमारा हो सकता है ओवर रिपोर्टिंग ऑफ लाइबिलिटी, कि हमने कोई बाय मिस्टेक हो सकता है एक सेल को दो बार दिखा दिया, या फिर केसेस हो सकते हैं हम कोई सेल रिटर्न दिखाना भूल गए हैं। तो ऐसे केस में भी हमें कहा जाता है कि आप आने वाले महीने में उस चीज़ को रिपोर्ट कर दीजिए और उसका जो है आप बेनिफिट नेक्स्ट मंथ में लीजिए, लायबिलिटी जो है उसकी आने वाले महीनों में एडजस्ट कर लीजिए। अगर मान लीजिए आपको लगता है कि अभी आने वाले महीनों में आपकी सेल नहीं होने वाली है या सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्प्ट आपकी सप्लाई है, तो ऐसे केस में आप उसका जो लायबिलिटी है, जो आईटीसी है, सॉरी, जो आपने एक्स्ट्रा टैक्स पे कर दिया है, आप उसका रिफंड क्लेम कर सकते हैं। तो दोनों ही आपके पास ऑप्शन है, या तो आगे चल करके उसको एडजस्ट कर लीजिए, अगर आपको लगता है एडजस्टमेंट पॉसिबल नहीं है तो आप उसका रिफंड क्लेम कर लीजिए। GSTR 1 की बात करें तो अगर कोई लायबिलिटी, कोई सेल आपने दो बार दिखा दी है या कोई सेल रिटर्न आप लेना भूल गए हैं, तो GSTR 1 में अमेंडमेंट टेबल है, टेबल नंबर 9, उसमें जा कर के आप उसे ठीक कर सकते हैं। थर्ड जो उन्होंने बताया है रॉन्ग रिपोर्टिंग ऑफ लायबिलिटी। कई बार हमारे साथ ऐसा हो जाता है कि किसी इंटर स्टेट सप्लाई को हमने इंट्रा स्टेट सप्लाई दिखा लिया, बी टू बी को बी टू सी दिखा दिया, तो ऐसे केसेस में हमें क्या करना है, तो यहाँ पे उन्होंने कहा है under reporting liability may be added in the next month return with interest if applicable. Also adjustment may be made in the return of subsequent month और refund can be claim where adjustment is not possible. Then the said interstate liability or balance tax liability has to be paid and earlier paid intrastate liability can be adjusted. मान लीजिए कि आपने किसी इंटरस्टेट सप्लाई को इंट्रास्टेट सप्लाई करा दिखा दिया और इंट्रास्टेट पे आपने जो टैक्स पे किया है आप उसका रिफंड क्लेम कर लीजिए और जो इंटरस्टेट आपने दिखाई नहीं है आप उसे दिखा दीजिए और टैक्स पे कर दीजिए। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर है। गलती से आपने किसी इंटर स्टेट सप्लाई को इंट्रा स्टेट सप्लाई दिखा दिया तो आपने जो इंट्रा स्टेट सप्लाई दिखाकर टैक्स की पेमेंट करी है आप उसका रिफंड क्लेम कर लीजिए और इंटर स्टेट जो आपको दिखाना चाहिए था आप उसको दिखाइए और जो उसका टैक्स बनता है आप पहले उसकी पेमेंट कीजिए। GSTR 1 में इस चीज़ को ठीक करने के लिए अमेंडमेंट टेबल है, टेबल नंबर 9, आप वहाँ पर इसको जा कर के ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है under reporting of ITC. ITC which was not reporting may be availed file filing return for subsequent month. तो मान लीजिए आपने कोई परचेज थी, आप वो दिखाना भूल गए हैं, तो आगे चलकर महीनों में आप वो परचेज दिखा लीजिए और उसका आईटीसी क्लेम कर लीजिए। आईटीसी कब तक आप क्लेम कर सकते हैं उससे रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप वो देख लीजिएगा ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए कि पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर का आईटीसी आप कब तक क्लेम कर सकते हैं। GSTR 1 में इसकी कोई भी एक्शन नहीं होता क्योंकि GSTR 1 में सिर्फ और सिर्फ आप अपनी सेल्स दिखाते हैं। अब बात आती है over reporting of ITC। अगर आपने कोई आईटीसी दो बार ले लिया है, परचेजेस दो बार दिखा दी हैं, तो ऐसे केस में आपको क्या करना होगा, या तो आप उसे कैश के थ्रू पे कर दीजिए या आप उस आईटीसी को दिखा चुके हैं और उसे यूटिलाइज़ कर चुके हैं, यानी कि पेमेंट ऑफ टैक्स में आप उस आईटीसी का बेनिफिट भी ले चुके हैं जो आपने गलती से ज़्यादा दिखा दिया है, तो फिर नेक्स्ट मंथ में आप उस आईटीसी को रिवर्स कीजिए विद इंटरेस्ट।
Wrong reporting of ITC, same जैसे रॉन्ग रिपोर्टिंग ऑफ सेल की थी आपने, तो pay through cash and reverse any wrong reporting ITC in return of subsequent month. For under reporting ITC the same can be availed in subsequent month. तो अगर आपने कोई गलत आईटीसी ज़्यादा ले लिया है तो उसे रिवर्स कीजिए। अगर आप उसे जो है उसका कैश में पेमेंट कीजिए। अगर आप उस आईटीसी को यूटिलाइज़ कर चुके हैं टैक्स की पेमेंट के लिए तो फिर आगे आने वाली रिटर्न्स में आप उसको रिवर्स कीजिए विद इंटरेस्ट। अगर आपने कम आईटीसी लिया है तो फिर आप आगे आने वाली रिटर्न्स में वो परचेज दिखा के उसका आईटीसी ले लीजिए। और GSTR 1 में इसकी कोई भी रिपोर्टिंग नहीं होती है। तो ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपके साथ की है इस वीडियो के अंदर शेयर।